So hello friends, welcome back to another new video. तो इस वीडियो में गाइज मैं आपको MBA CET 2024 के एग्जामिनेशन की जो Eligibility Criteria है उसके बारे में डिटेल में सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो देने वाला हूँ। जैसे कौन से स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं, क्या जिनका डिप्लोमा हुआ है वो अप्लाई कर सकते हैं या फिर नहीं, अगर आपके एजुकेशन में गैप है तो क्या अप्लाई कर पाओगे या फिर नहीं। साथ ही में मैं आपको पूरा ऑफिशियल जो इन्फॉर्मेशन ब्रोशर है वो भी दिखाऊंगा, जिससे आपको डिटेल में सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो मिल जाएगी एंड आपके मन में कोई भी जो डाउट्स है वो नहीं रहेंगे। तो वीडियो पूरा एंड तक देखते रहिए ताकि आपको सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो मिल जाए।
तो ये गाइस MBA CET का official information brochure for year 24 and 25 and इसमें सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो दी हुई है। अब यहाँ पे हम गाइस जो Eligibility Criteria है वो देखते हैं, जिससे आपको सारी जो चीज़ है वो समझ में आएगी कि कौन एग्जाम दे सकता है एंड कौन नहीं।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले गाइस, अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट हो जो कि अपना हायर क्वालिफिकेशन बीबीए या फिर एमबीए में करना चाहते हो, बट आपके पास इतना टाइम नहीं है due to your regular job, या फिर आपके पास इतने फाइनेंसेस नहीं है कि आप वर्ल्ड क्लास यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले पाओ, तो इस कंडीशन में guys I will recommend you D Y Patil University Mumbai, जहाँ से गाइज आप अपनी ई डिग्रीज जो है वो कंप्लीट कर सकते हो, like in MBA, BBA and E MBA में। यहाँ पे गाइज आपको काफ़ी सारी जो फैसिलिटीज़ है वो मिल जाएगी। जैसे गाइज यहाँ पे आपको वर्ल्ड क्लास टीचिंग फैसिलिटी मिल जाएगी, साथ ही में गाइज यहाँ पे आपके इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स के साथ जो मास्टर क्लास है वो भी कराए जाएंगे। प्लेसमेंट सपोर्ट यहाँ पे आपको मिलेगा ही, साथ ही में प्लेसमेंट्स के लिए बूट कैंप प्लस जो सर्टिफिकेशन कोर्सेस है वो भी कराए जाएंगे। इसके अलावा guys D Y Patil University of Mumbai को नैक एक्रेडिटेशन की तरफ से ए प्लस प्लस का जो ग्रेड है वो मिला हुआ है। साथ ही में इनकी जो एन I R rankings है वो भी अच्छी है। तो एक बहुत ही अच्छा जेन्युइन सोर्स है जहाँ से आप अपनी ऑनलाइन डिग्रीज जो है वो कंप्लीट कर सकते हो एंड अपने करियर को जो है वो और भी अच्छा बना सकते हो। और भी इंक्वायरी के लिए या फिर डिटेल्स के लिए गाइस डिस्क्रिप्शन में आपको एक गूगल फॉर्म की जो लिंक है वो मिल जाएगी, उसे फिल करके गाइस आपको इस यूनिवर्सिटी के बारे में और भी जो डिटेल में डिटेल्स है वो मिल जाएगी, जिसका यूज़ करके गाइस आप अपना जो डिसीजन है वो ले सकते हो।
तो सबसे पहले तो गाइस यहाँ पे यही लिखा है कि passed minimum 3 years duration bachelor's degree awarded by any of the university recognized by University Grant Commission or Association of Indian Universities in any discipline with uh, at least 50% marks in aggregate or equivalent, at least 45% in case of candidates of backward class categories और EWS और पर्सन विद डिसेबिलिटी। ठीक है, तो इसका मीनिंग यही है गाइस कि वो सभी स्टूडेंट्स जिन्होंने three year minimum three years या फिर इससे ज़्यादा का ग्रेजुएशन कोर्स कंप्लीट किया है, वो सभी स्टूडेंट जो है वो इस एग्जामिनेशन के लिए जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। एंड आपके ग्रेजुएशन में गाइज आपका जो परसेंटेज है वो अगर आपकी ओपन कैटेगरी है तो आपको 50% या फिर इसके ऊपर जो है वो रहना चाहिए। अगर आप कैटेगरी से बिलोंग करते हो जैसे ओबीसी हो गया या फिर एससी हो गया या फिर ईडब्ल्यूएस वगैरह हो गया, तो आपको 45% या फिर उसके ऊपर रहना चाहिए, तभी जाके आप इस एग्जामिनेशन के लिए जो है वो एलिजिबल रहोगे। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का ये पूछना था कि क्या जो डिप्लोमा स्टूडेंट्स है वो इस एग्जामिनेशन को दे सकते हैं या फिर नहीं। अब देखो गाइस, ट्वेल्थ कोई स्टूडेंट जो है वो ट्वेल्थ करते हैं, कोई स्टूडेंट करते हैं अपना डिप्लोमा, फिर उसके बाद अपनी जो ग्रेजुएशन है वो करते हैं।
तो देखो गाइस ट्वेल्थ वाले जो स्टूडेंट्स है वो अप्लाई कर सकते हैं एंड जितना मुझे पता है जो डिप्लोमा वाले स्टूडेंट्स है वो भी MBA CET की एग्जामिनेशन जो है वो दे सकते हैं। एंड Eligibility Criteria में गाइस डायरेक्ट जो है वो ग्रेजुएशन के बारे में जो है वो पूछा जाता है। यहाँ पे ट्वेल्थ एंड जो डिप्लोमा वगैरह वो इतना ज़्यादा मैटर नहीं करता है। बट रजिस्ट्रेशन के टाइम गाइस वहाँ पे जो ट्वेल्थ का ऑप्शन है वो आ रहा है, बट वहाँ पर डिप्लोमा का जो ऑप्शन है वो नहीं आ रहा है उसकी डिटेल्स फिल करने का। तो उसके लिए गाइस आप एक बार जो है वो हेल्पलाइन या फिर अपनी जो ग्रीवेंस है वो रेज कर दो, तो उससे आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। बट डिप्लोमा एंड ट्वेल्थ जो दोनों में से कोई भी अगर आपने किया होगा एंड फिर ग्रेजुएशन किया होगा तो आप इस एग्जामिनेशन के लिए जो है वो एलिजिबल हो। मिनिमम तीन साल का आपका जो ग्रेजुएशन है वो रहना चाहिए। अगर आपने इंजीनियरिंग वगैरह की है तब भी आप जो है वो एग्ज़ाम ये वाली जो है वो दे सकते हो। मिनिमम थ्री इयर्स, थ्री इयर्स से ज़्यादा आपका अगर ग्रेजुएशन होगा तब भी आप ये जो एग्जामिनेशन है वो दे पाओगे, ठीक है। इसके अलावा गाइस यहाँ पे ये भी लिखा है appeared for the final year examination of any bachelor's degree to be awarded by any of the university. तो इसका मीनिंग ये है कि सपोज अगर आपने अंडर ग्रेजुएशन पास स्टूडेंट हो, मतलब आपने पास कर लिया, पूरा आपका ग्रेजुएशन खत्म हो चुका है, तो आप अप्लाई कर सकते हो। साथ ही में जो स्टूडेंट्स अपने फाइनल ईयर में, जैसे अगर इंजीनियरिंग के स्टूडेंट होंगे तो वो अगर अभी अपने फोर्थ ईयर में होंगे तब आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आप सपोज बीएससी या फिर बीबीए कर रहे हो एंड अपने थर्ड ईयर में थर्ड ईयर में आप अभी हो, ठीक है, अभी आप एग्जाम वगैरह दे रहे होंगे अपने फाइनल ईयर की, तो आप भी जो है वो अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो जो स्टूडेंट्स अपने फाइनल ईयर में है एंड जो स्टूडेंट्स ने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है वो सभी स्टूडेंट जो है वो MBA CET examination के लिए जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। बस कैटेगरी स्टूडेंट्स के लिए फोर्टी फाइव परसेंट रहना चाहिए एग्रीगेट, एंड जो ओपन कैटेगरी या फिर दूसरे कैंडिडेट्स आते हैं तो उन्हें फिफ्टी परसेंट जो है वो रहना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे गाइस एग्रीगेट के बारे में जो है वो बताया गया है। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को कन्फ्यूजन होता है कि जब हमें वहाँ पे ग्रेजुएशन के मार्क्स फिल करना है तो क्या हमें बस इंजीनियरिंग के मार्क्स डालना होता है या फिर पूरा एग्रीगेट डालना होता है। तो यहाँ पे एग्रीगेट के बारे में डिटेल में बताया है। Aggregate marks means the grand total of marks obtained by the candidate in subject on which the class declaration is made in the particular university from which the candidate is passing the qualifying examination, ठीक है। तो इसका मीनिंग यही है गाइस कि जब आप वहाँ पे एग्रीगेट परसेंटेज डालोगे तो उसमें आपको सभी सेमेस्टर का कैलकुलेट करके जो परसेंटेज है वो डालना है, ठीक है। अगर आपका सी जी पी ए फॉर्मेट हो या फिर परसेंटेज में हो तो वहाँ पे कन्वर्जन करके भी आप जो है वो डाल सकते हो, ठीक है। The percentage of marks shall be calculated by rounding off two places after decimal, ठीक है। तो सपोज अगर आपको डेसिमल दिख रहा होगा तो नाइन पॉइंट, अगर सी जी पी होता है तो नाइन पॉइंट एट टू हो गया, तो दो डेसिमल तक आप जो है वो राउंड ऑफ करके जाना है। ऐसा नहीं कि नाइन पॉइंट टू वन वन ऐसे पाँच डिजिट डेसिमल के बाद मत डालना, बस nine point eight two, nine point three two ऐसे दो ही डिजिट डालना आफ्टर डेसिमल, ठीक है। फिर गाइज यहाँ पे the candidate belong to S C, इनके बारे में बताया गया है कि सपोज अगर आप कैटेगरी स्टूडेंट हो तो वहाँ पे गाइज आपको caste certificate, caste validity certificate जो है वो अपलोड करना पड़ेगा। अब एक बात का ध्यान रखो गाइज, सपोज अगर आप एग्जामिनेशन के लिए अप्लाई कर रहे हो एंड उस टाइम आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट या फिर कास्ट वैलिडिटी सर्टिफिकेट नहीं है तो आप एग्ज़ाम दे सकते हो। ऐसा नहीं है कि आप एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल नहीं रहोगे, आप एग्ज़ाम दे सकते हो, बट जब एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होगी तो उस टाइम आपको जो caste certificate, caste validity, OBC को नॉन क्रिमिनल भी लगती है, तो वो सारी चीज़ें आपको जो है वो अपलोड करना पड़ेगा। सपोज़ अगर आपने अभी अप्लाई किया है बट अभी आपके पास नहीं आई है तो आप एग्ज़ाम दे सकते हो। अगर कास्ट सर्टिफिकेट नहीं भी है तब भी एग्ज़ाम जो है वो आप दे सकते हो, बट एग्ज़ाम खत्म होने के बाद जब रिजल्ट लगता है एंड उसके बाद जब एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होती है तो उस टाइम गाइस फिर आपको कैटेगरी बेनिफिट चाहिए होंगे, तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट, कास्ट वैलिडिटी, ये सारी जो चीज़ है वो अपलोड करना पड़ता है, तभी आपको कास्ट के जो बेनिफिट्स है वो मिलेंगे, वरना फिर आप जो है वो ओपन वाले इसमें जो है वो चले जाओगे, ठीक है। तो इसका ध्यान रखना। साथ ही में यहाँ पे बताया भी हुआ है कि कब तक वैलिडिटी वाली जो कास्ट सर्टिफिकेट या फिर कास्ट वैलिडिटी चाहिए, ठीक है। आई थिंक ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव तक वैलिडिटी रहना चाहिए। अगर आपका ट्वेंटी फोर तक वैलिडेट है तो आप अपने सर्टिफिकेट्स को जो है वो अपलोड करवा देना एंड बाद में अपलोड कर देना। अभी रजिस्ट्रेशन के टाइम अपलोड नहीं किया तभी भी चलेगा, बट एडमिशन के टाइम आपको जो है वो सर्टिफिकेट्स, कैटेगरी सर्टिफिकेट्स वगैरह जो है वो अपलोड करना ही पड़ता है, ठीक है। तो ये है गाइस पूरा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। होप्स आपको सारी जो चीज़ है वो समझ में आ गई होगी। आउट ऑफ महाराष्ट्र स्टूडेंट्स भी जो है वो MBA CET के एग्जामिनेशन जो है वो दे सकते हैं, तो आप मतलब ले सकते हो बेनिफिट्स एंड एग्जाम दे सकते हो। एंड यहाँ पे गाइस कैट, सी मैट वो सारी एग्जामिनेशन के स्कोर के बेसिस पे भी कॉलेज मिलते हैं, तो अगर उसके बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी तो कमेंट्स में बताना, मैं डिटेल वीडियो बना के बता दूंगा कि कैसे आप दोनों स्कोर से जो है वो अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। कुछ भी डाउट होगा तो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा। साथ ही में आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हो, मैं ज़रूर ट्राई करूँगा कि आपके सभी क्वेश्चंस के जो आंसर है वो दे दूँ। तो मिलते हैं गाइस ऐसी और एक इन्फॉर्मेशन वीडियो में।